हेलो, मेरा नाम Chandrahas है, Study Smart में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैंने आपको syllogism पे सम नॉट केसेस का वीडियो दिया हुआ है, तो जिन लोगों ने अगर नहीं देखा है वो वीडियो तो वो जाके पहले उसे देखें, तभी आपको समझ में आ पाएगा मैं यहाँ पे क्या बात करने वाला हूँ। तो उस वीडियो का जो सबसे लास्ट क्वेश्चन था उसमें कुछ लोगों को कन्फ्यूज़न हो रही थी कि कौन सा ऑप्शन आपका सही होगा या फिर ऑप्शंस अगर आपको दिए होंगे तो उनका आंसर क्या होगा, तो इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया हुआ है। अब जो मैंने वहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व किया हुआ है उसमें थोड़ी सी कन्फ्यूज़न हो गई है, मुझसे थोड़ी सी गलती हुई है जिसे मैं एक्सेप्ट कर रहा हूँ कि वहाँ पे जो पहला ऑप्शन है वो आपका क्या है, ट्रू है, लेकिन अगर अभी मैंने शाम को आके जब देखा है तो बहुत सारे लोगों के कमेंट थे, तब मैंने रियलाइज़ किया है कि जो आप उसका पहला ऑप्शन है वो ट्रू नहीं है, थोड़ी सी देखने में गलती हुई है। तो जो उसका पहला ऑप्शन है वो ट्रू नहीं है, तो कैसे इसे देखेंगे, देखिए क्या लिखा हुआ है, सम जिराफ और नॉट डंकी, कि कुछ जो जिराफ हैं वो डंकी नहीं है। तो ये आपका केस था, तो बस आपको प्रूव करना है कि सारे के सारे जिराफ डंकी हो सकते हैं, तो ये आपको करना था। और यहाँ पे स्टेटमेंट क्या दिया हुआ था, some donkey are not giraffe, donkey से रिलेटेड क्वेश्चन था कि, कि कुछ डंकी जिराफ नहीं है, ये आपका स्टेटमेंट था। तो हम क्या ऐसा डाल सकते हैं जिराफ और डंकी को, तो जैसा मैंने बताया था उसी वीडियो में कि सम नॉट के केसेस में आपको तीन पॉसिबल डायग्राम लगभग मिल सकते हैं। जैसे अगर यहाँ पे लिखा हुआ है सम डंकी और नॉट जिराफ, तो इसको आप एक इस तरीके से बना सकते हैं, जो बेसिक डायग्राम बनाए, यहाँ पे फोकस क्या होगा, इस बाहर वाले पार्ट पे होगा। दूसरा क्या हो सकता है, इसको आप कुछ इस तरीके से भी दिखा सकते हैं, ये आपका क्या हो गया, डंकी हो गया, और ये क्या हो गया, जिराफ हो गया, और इनके बीच में कोई रिलेशनशिप नहीं है। तो इसे भी आप इस तरीके से दिखा सकते हैं, ये भी आपका सम नॉट के लिए पॉसिबल डायग्राम होता है। और एक तीसरा क्या हो सकता है, कुछ इस तरीके से कि आपका डंकी हो गया और ये क्या हो गया, उसके अंदर जिराफ आ गया, ठीक है। तो ये बाहर वाला पार्ट तो क्या है, डंकी का हिस्सा नहीं है, और आपके स्टेटमेंट में यही लिखा है सम डंकी और नॉट जिराफ, लेकिन अब सारे के सारे जिराफ तो डंकी के अंदर आ ही गए। तो एक केस हमको ऐसा मिल गया जिसमें सारे के सारे जिराफ क्या हैं, डंकी के अंदर आ जाते हैं, तो इसलिए ये जो यहाँ पे कंक्लूजन लिखा हुआ है ये सही नहीं होगा, ये क्या होगा, गलत होगा, ठीक है। ये केस आपका क्या होगा, गलत होगा, सही नहीं होगा। जहाँ तक रही दूसरे कंक्लूजन, तीसरे और चौथे की बात, तो वो सारे वहाँ पे सही ही लिखे हुए हैं। तो यहाँ पे जब आप ऐसा देखेंगे क्या कि आपका जो दूसरा वाला कंक्लूजन कर रहा है सम जिराफ आर डंकी, कि कुछ जिराफ आपके डंकी होंगे ही होंगे, तो ये भी आपका गलत हो जाएगा, क्योंकि सम नॉट के केसेस में एक डायग्राम आप इस तरीके से बना सकते हैं जिसमें डंकी और जिराफ के बीच में कोई भी रिलेशनशिप नहीं होता है, तो ये वाला भी आपका क्या हो जाएगा, गलत। इसी तरह आपके तीसरे और चौथे भी क्या हो जाते हैं, गलत। तो यहाँ पे अगर आपको ऑप्शन देखेंगे तो क्या बन रहा है, यहाँ पे आइदर आर के केसेस बन रहे हैं। कैसे आइदर आर के केसेस बन रहे हैं कि यहाँ पे देखिए क्या है, सम नॉट है और जिराफ और डंकी है, यहाँ पे क्या है, सम है, जिराफ और डंकी है। तो पहली बात क्या कि दोनों कंक्लूजन रॉन्ग होने चाहिए, वो सही है।
दोनों के जो एलिमेंट्स हैं वो क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए, सब्जेक्ट और प्रेडिकेट वो भी क्या है, सही है। उसके बाद तीसरा क्या हम चेक करेंगे कि उनके बीच रिलेशनशिप कैसी है, सम प्लस सम नॉट की, तो भी क्या है आपकी सही है। तीनों आपके आइदर आर के केस फॉर्म कर रहे हैं, तो ये आपका पहला और दूसरे में क्या लगेगा, आइदर आर का केस लगेगा। ठीक इसी तरह तीसरे और चौथे में अगर आप आके देखते हैं क्या कि पहल इन दोनों कंक्लूजन क्या है आपके गलत हैं, यहाँ पे सब्जेक्ट और प्रेडिकेट क्या है सेम है, ये भी सही है। फिर क्या है सम नॉट और ऑल की रिलेशनशिप है जो कि एक आइदर आर की रिलेशनशिप होती है, तो भी आपका मिल रहा है। तो तीसरा और चौथा भी क्या होगा, आइदर आर का केस बनेगा। मतलब पहला दूसरा भी आइदर आर का केस है और तीसरा और चौथा भी आइदर आर का केस आएगा। इसमें कोई भी आपका इंडिविजुअल कंक्लूजन आपका सही नहीं हो रहा है, तो इसलिए पहले और दूसरे और तीसरे और चौथे में आइदर आर केस आएगा। तो ये जो कन्फ्यूज़न थी आप लोगों को मेरे ख्याल से अब दूर हो गई होगी कि या यहाँ पे जो कन्फ्यूज़न हो रही थी ये इसका सही आंसर होगा। तो मैंने उस वीडियो में ही आपको बता दिया था कि यहाँ पे मैं ऑप्शंस की बात नहीं करूँगा, आइदर और नाइदर और वन टू है या दोनों सही हैं या ऐसा कुछ, उसकी बात नहीं करूँगा। एक एक इंडिविजुअल कंक्लूजन की बात करूँगा, कौन कौन सा सही है और कौन कौन सा गलत। तो अगर आपको यहाँ पे ऑप्शन दिए होंगे तो आइदर वन और टू और या एंड कह लीजिए आइदर थ्री और फोर, ये आपका क्या होगा, सही होगा। ठीक है, दोनों ही केसेस में क्या लग रहा है, आइदर आर लग रहा है, तो ये आपका सही ऑप्शन होगा। तो इस तरह का कुछ ये स्पेशल केस बन जाता है, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। तो मेरे ख्याल से अब आपका कन्फ्यूज़न दूर हो गया होगा। जिन लोगों को नहीं समझ में आ रहा मैं क्या बातें कर रहा हूँ, वो आज ही जो वीडियो डाली है Syllogism की सम नॉट के केसेस पे, उसको जाके देख लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं, आखिरी क्वेश्चन में प्रॉब्लम थी जो अब इसके द्वारा आपकी दूर हो गई है, तो आप अच्छे से तैयारी अपनी बनाए रखिए। तो ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बाय।